आज मैं आपको R-mul के बारे में बताती हूँ मेरे कई विवर्स ने मुसे पूछा है कि बचो का R-mul क्या लिया जाता है बड़ो का R-mul क्या लिया जाता है बिग साइज, स्मोल साइज, एकसेल, टेपल एकसेल तो आज मैं आपका ये डाउट फेर करती हूँ ये जो मैंने 25 साल के सिलाई सिखाने और करने में जो experience लिया है वो आज मैं आपको share करती हूँ मैं जो भी कुछ नया-nया experience लेती जाती हूँ वो अपने सिखाने वालों के साथ share करती जाती हूँ तो आगे भी कुछ नया experience अगर मुझे मिलेगा तो मैं जरूर आपके साथ share करूँगे और आप इसी तरह अपने doubt मुझसे पूझते रहें तो मैं clear करने की पूरी कोशिश करूँगी तो आए आज मैं आपको आर्मल के बारे में बताती हूँ अब मैं आपको 32 chest से बताना शुरू करती हूँ 32 chest के उसमें तक्ती का नाप 12 है आप एक तो नाप बिल्कुल सही लें सही तरीके से लें और बिल्कुल प्रॉपर उसमें लें कि आप या तो मेरा नाप लेने का वीडियो देखें क्योंकि जब तक सही से नाप नहीं लिया जाएगा कुर्ता या कुछ भी कपड़ा हमारा सही से नहीं बनेगा तो सबसे पहले हमारी तक्ती भी सही नाप होना चाहिए तक्ती याने फ्रंट तीरा तो जिसे इसमें तक्ती का नाप बार आईगे तो उसका हाफ लेंगे हम छेंज और स्टैंडर्ड साइज मेरा जो आर्मोल है वो साड़े साथ इंच है तो यह हम यहाँ से साड़े साथ इंच पर निशान लगा देंगे अब यहाँ पर हम सीनी का चोथा प्लस दो लेंगे सीना का चोथा थर्टी डू इंच है तो इसका बन फोर करेंगे तो आठ इंच आएगा उसमें प्लस दो कर लेंगे दस इंच हो जाएगा अब यहाँ से एक इंच लेंगे और यहाँ स्लांट एकदब मिला देंगे अब यहाँ से डेड़ इंच लेंगे और फिर एक इंच लेंगे यहाँ पर भी हम एक इंच तक हमें सीधा चलना है अब हम ऐसे गोलाई से निशान लगा देंगे यह देखें ऐसी हम बैक वाला करेंगे पहरे जो हमने निशान लगा है वहाँ पॉंट से ले लेंगे यह निशान भी आपका यहीं मिलना चाहिए बस अकर इससे थोड़ा सा आपका नीची चलाएज़ा तो कोई दिक्कत नहीं है और यह इस बहार वाली लाइन पर मिल जाना चाहिए यह हो गया हमारा 32 नापे सीने के नापे और तक्ती है 12 इंच तो उसका आप लेकिए इसी तरह आप में आपको 34 पर करती जाओंगी 34 में मारी तक्ती 12 इंच है कई लोग मोटा इंसान देखके तक्ती और सीने का आर्मोल का नाप बढ़ा देखते हैं लेकिन आप सही तरीके से नाप लीजे सभी की तक्ती अलग अलग आती है मोटे इंसानों की तक्ती आप आप अट्नमेटिक बढ़ाएं नहीं इंका नाप लेकर उसके हाफ करकर ही बनाए जिसे कि कई बार 42 सीना होता है तो भी तक्ती 12 इंच ही होती है कई लोग है सोचते हैं कि नई इसमें हम ये बहुत मोटे इंसान की तक्ती 12 इंच आई नहीं सकती लेकिन ये गलत है मोटे इंसान की भी तक्ती 12 इंच आ सकती है तो जैसे अब तक्ती हमारे पास वही है सेब उसके बाद सीने का चोथा आर्मोर हमारा ये ही रहेगा जैसे 34 का 1,4 करेंगे साड़े 8 इंच आएगा उसमें प्लस दो करेंगे तो साड़े 10 इंच हो जाएगा तो आर्मोर की लेंथ वही रहेगी चोड़ाई हमारी बढ़ती जाएगी ये देखिए 10 यहां आ गई अब यहां से आप एक इंच ले लीजिए और फिर इसको ऐसे इस जगह से मिला देजिए तो जैसे जैसे आपका सीने का चोथा इससा का नाब बढ़ता जाएगा आर्मोर की लेंथ वही रहेगी आपका नाब इस तरफ बढ़ता जाएगा जैसे कि अब हम 36 का करते हैं 36 का चोथा इससा 9 आएगा उसमें प्लस दो करेंगे तो 10, 11 इंच हो जाएगा तो यहां से 11 इंच हो जाएगा तो देखिए हमारा आर्म हॉल इस तरफ बढ़ता जाएगा फिर आप वही तरीका एक इंच यहां से लीजे ये एक इंच यह इंच की निशान वही है लेकिन ये जो निशान ये आप उसको इस तरह से यहां मिलाती जाएगा तो आप जैसे 40 इंच का चोथा 10 इंच आयेगा तो यहां 10 जो बारा इंच तो आपको प्रatar मॉल इस तरह बढ़ता ही जाएगा इस तरह से आपको प्र lambे hoy रखिया ये देखे, लेंद वह ही रखी है मैंने साड़े साथ इंच, बस जैसे विर्थ होते जारी है, पहले हमारा नो पे यहाँ था, चो तीस पे यहाँ था, चाथीस पे यहाँ आए, अब इस तरह से हमारी लेंद बढ़ती ही जारी है, तो इसलिए आहर मोल को कोई जादा नहीं आप 42 सीना हो गए, तो भी हम यही करेंगे, 42 का 1,4 तरह साड़े दस इंच आता है, उसमें प्लस 2 कर देंगे, तो साड़े पारा इंच हो जाएगा, तो यहां से हम साड़े पारा इंच कर लेंगे, तो हमारा सीना इस तरह बढ़ता ही जारा है, देखिए, ना आप, तो यह कि लाइन हमारी है इतर से बढ़ती जाए देखे था 32 सीने पे हमारा ये था आठ प्लस दो दस तो देखिए आर्मोल इतना बढ़ गया है बद्दी से तो आर्मोल की लेंद बढ़ाने की हमें कोई जरूरत बिल्कुल नहीं होती है आर्मोल की लेंद वही लीजे अपने आप आ जनासे आपका अर्मोल की नाम बढ़ते जाएं, हाँ कई बार तक्ती सेम नी होती है, तक्ती गम जादा हो जाती है, लेकिन 1.6 यह साथ इंच से जादा कभी किसी की तक्ती नहीं आती है, तो 1.6 इंच हुई, यहां हो गई, थार्टीन इंच हुई तो उसका हाफ साड़े चेंच हुआ तो यहाँ आओ गई यहाँ से आपने यह ड्रो कर लिया पिर इसके बाद यहाँ से एक इंच लिया उसको यहाँ आपस में मिला दिया वही तरीका इस जगा से आप 1.5 इंच लीजिए और यहां से 1 इंच लीजिए और यहां से भी 1 इंच लीजिए और इनको आपस में इसे जॉइन कर लीजिए मैं आपको अलग-अलग चोग से बता रही हुँ था कि आपको सही से शो हो तकती कई बार 14 इंच आती है तो यहाँ 7 इंच हो जाएगी यहाँ से आप सीथी साड़े साथ का स्टेंडर साइज आर्मों ले बोलीजिए और 42 चेस हुआ है यहाँ 40 हुआ जो भी हुआ जिसे 40 हुआ तो 10 प्लस दो 12 इंच आ गया और यहाँ से एक इंच हुआ लेकर यहाँ स्लांट उसको मिलाना है हमें यहाँ से डेड़ इंच और यहाँ से एक इंच यह यहाँ मिल जाएगा यह दिखे तो इस तरह से हमारे नाप आर्मों की लेंध में कोई चेंजिस नहीं होगा विर्थ आटमेंटिक्ली जैसे जीसे सीनी का नाप बढ़ता जाएगा आटमेंटिकली बढ़ती जाएग कई बार गल्स और लेड़्ीज का नाप सेम होता है लेकिन गल्स और लेड्यीज के नाप में एक फर्के होता है कि girl्स के नाप जो होता है इसमें उनके body structure थोड़ा अलग होता है और ladies के जो body structure है वो थोड़ा अलग होता है तो girls के लिए आप 32 इंच girls के भी chest का नापे और ladies के भी chest का नापे तो girls के सीने का नाप जो होगा उसमें हम armhole की length में 1.5 inch कम कर सकते हैं जिसे 32 इंच गर्स का बिना पर और किसी लेडीज का बिना पर तो 32 इंच हम लेडीज के लिए तो आर्मोर साथ इंच ही रखेंगे लेकिन गर्स के लिए हम आर्मोर को थोड़ा सा सवा साथ के साथ इंच कर सकते हैं यह चीज़े मैंने अपने experience से ली है यह मैं आपके साँ share कर रही हूं और एक यह होता है कि तक्ती और तीरे का नाप अगर आपने सही नहीं लिया है तो वो भी आपके बनानी में effect करेंगा आपकर सही नाप लेंगी तो बिल्कुल सही बनेगा कोई आपको complain करें कि मेरे आर्मोल से तोड़ा सा टाइट हो रहा है तो उसके लिए फिर आपको 8 इंच आर्मोल ले सकती है लेकिन 8 इंच से जादा मैंने आज तक कभी भी अपनी लाइक में नहीं आर्मोल को रखाए इस से जादा कभी नहीं लिया है और एक और बात कपड़े इस से भी जब आप नाप ले रही है तो भी आप आर्मोल साड़े साथ इंच ही रखें ये एक स्टैंडर्ड साइज है बहुत अच्छा है इससे बैठता है मैं इसमें बहुत बहुत शौन हूँ तो मैं आपको यह सब बात आपके साथ शेयर कर रहे हूं अगर आप मेरे मेर स्टैंड से कुर्टा बना रही है तो आप मेरा स्लीव कटिंग वाला वीडियो भी जरूर देखें उसमें मैंने एक तम परफेक्ट तरीका बताया कि किस तरह से हमें स्लीव निकालनी है उसमें उस तरीके से आपको स्लीव बनाने में आपकी स्लीव न बड़ी होगी न अगर आप इसी तरह से नाप जो मैंने बताया उस तरीके से आप ले रही है तो आपके तक्ति और तीरे में कोई चेंजिस नहीं होगे उसी तरह से बनेंगे लेकिन जब हम डीप नेक बनाते हैं या बॉट नेक बनाते तो तक्ति में प्लस मैनस करना होता है वो मैं आपको आपको आपको आगे कभी बता हुँए थैंक यू